आज प्यारे बाबा हमें ज्ञान यज्ञ में असुरों के विघ्न कैसे पड़ते हैं वो समझा रहे हैं। लेकिन पहले हम समझेंगे कि बाबा अपने कार्य को कई नाम देते हैं। बाबा कहते हैं तुम स्कूल में हो, पाठशाला में हो, तुम कॉलेज में हो। बाबा कहते हैं ब्राह्मण परिवार में बैठे हो। कभी बाबा कहते हैं संप्रदाय है, ब्राह्मण संप्रदाय। बाबा अनेकानेक नामों से इस ईश्वरीय कार्य को किसी न किसी रूप से संबोधित करते रहते हैं। लेकिन आज बाबा जो शब्द यूज़ कर रहे हैं वो है, बाबा कहते हैं कि आज ये रुद्र यज्ञ है। तो आज हम थोड़ा सा रुद्र यज्ञ बाबा क्यों कहते हैं और रुद्र यज्ञ से बाबा का क्या अभिप्राय है, ये बातें थोड़ा समझेंगे। तो सबसे पहली बात है, बाबा ने हमें कहा कि ये जो ईश्वरीय कार्य है ये एक यज्ञ है। यज्ञ जो सेठ रचते हैं और ब्राह्मणों को संभाल के लिए देते हैं। दुनिया में जब यज्ञ रचते हैं ना, तो साहूकार यज्ञ रचते हैं सेठ लोग, और उसकी संभाल करते हैं ब्राह्मण। तो यहाँ भी सबसे बड़ा सेठ जो है शिव बाबा, उससे बड़ा सेठ तो कोई नहीं ना, तो वो सेठ ये यज्ञ रच रहे हैं और हम ब्राह्मणों को उसकी संभाल करने के लिए देते हैं। तो सेठ सामग्री देते हैं ना यज्ञ की, तो बाबा कहते हैं ऐसे ही मैं सामग्री लाया हूँ और तुम्हें कहता हूँ उस सामग्री को लो और संभाल करो यज्ञ की। फिर यज्ञ में एक बहुत इम्पोर्टेंट प्रक्रिया होती है आहुति डलवाने की। तो बाबा कहते हैं यहाँ भी आहुति डालनी पड़ेगी। और फिर बाबा कहते हैं कि ये जो यज्ञ जब संपन्न होगा तो जैसे यज्ञ रचते हैं इसलिए कि कोई आपदा होती है और फिर वो आपदा ख़त्म हो जाए तो यज्ञ संपन्न समझा जाता है। तो बाबा कहते हैं ये यज्ञ भी संपन्न कब होगा? जब ये कलयुग की आपदा ख़त्म हो जाएगी और सतयुग आ जाएगा।
और फिर ब्राह्मणों को दक्षिणा मिलेगी। कौन सी दक्षिणा? <laughs> हम जाकर सतयुग में राजा ही करेंगे। तो बाबा कहते हैं ये जो कार्य चल रहा है इसको यज्ञ कहा जाता है। और बाबा ने इसका पूरा नाम भी हम बच्चों को समझाया है, राजस्व अश्वमेध अविनाशी रूद्र गीता ज्ञान यज्ञ। तो आज बाबा इस यज्ञ में हम जो ब्राह्मण नियुक्त हैं उनसे मुरली में बातचीत कर रहे हैं, यज्ञ की संभाल के विषय में समझा रहे हैं। तो सबसे पहले हम आज समझेंगे कि सेठ ने जो यज्ञ रचा है वो किस आधार से रचा है। तो आप देखो, बाबा सामग्री लेकर आए, जो सामग्री यहाँ दुनिया में नहीं उपलब्ध थी। दुनिया में तो जब यज्ञ रचते हैं तो मटेरियल सामग्री की आवश्यकता होती है ना, लेकिन ये तो रूहानी यज्ञ है। तो रूहानी यज्ञ में जो सामग्री बाबा लाए वो है ज्ञान की, पवित्रता की, स्नेह की। वो सामग्री यहाँ दुनिया में अवेलेबल नहीं थी। और फिर बाबा ने हम ब्राह्मणों को वो जो सामग्री थी वो दे दी कि अब तुम इससे इस यज्ञ की भरपूरता करो। इसलिए आज बाबा कहते हैं कि पवित्रता मुख्य है, है ना, सहन करना पड़ेगा, चाहे कोई मारे पीटे भी तो भी सहन करो, क्योंकि पवित्रता के बिना तो यज्ञ की, यज्ञ की वृद्धि नहीं हो सकती, यज्ञ की संभाल नहीं हो सकती। तो बाबा जो पवित्रता की समझ, पवित्रता की शक्ति लेकर आए, पवित्रता की सामग्री लेकर आए। पहले तो इस दुनिया में कोई पवित्रता की बात नहीं होती थी, लेकिन बाबा जो ये नई चीज़ लेकर आए, बाबा कहते तुम्हें इस पर बहुत अटेंशन देना पड़े। लौकिक पिता कोई मार तो नहीं डालेंगे, बाबा कहते हैं ना, अगर कन्याएं कहें पवित्र रहना है, लेकिन हाँ डराएंगे तो उसमें डरना नहीं है, सहनशील होना होता है। तो बाबा कहते हैं कि पवित्रता पर पक्का रहना पड़ेगा। बाबा कहते हैं याद का बल भी बहुत अच्छा चाहिए इस यज्ञ की संभाल के लिए। फिर बाबा कहते हैं ज्ञान के वॉल्यूम्स तुम्हारी बुद्धि में भरे पड़े हैं, क्योंकि ज्ञान बहुत इम्पोर्टेंट सामग्री है। कहा ही जाता है रुद्र ज्ञान यज्ञ, तो ज्ञानी बच्चे संभालते हैं। इस यज्ञ की संभाल के लिए ज्ञानी योगी बच्चे चाहिए, पवित्र बच्चे चाहिए। तो बाबा कहते दुनिया में तो किताबें लिखी जाती हैं, यहाँ तो ज्ञान के वॉल्यूम्स के वॉल्यूम्स तुम्हारी बुद्धि में रहने चाहिए। तो फिर बाबा, और उसके बाद बाबा हमें आज सावधानी भी देते हैं कि हम जो बाबा के बच्चे हैं, हमारे को व्यर्थ बातें मुख से बोलनी भी नहीं है, सुननी भी नहीं है। इविल की बहुत परहेज करनी है। बाबा कहते तुम रूप बसंत हो, तुम्हारे मुख से सिर्फ ज्ञान रतन निकलने चाहिए। तो हम इस रुद्र ज्ञान यज्ञ की संभाल करने वाले पवित्र जिम्मेवार ब्राह्मण हैं। हमें बाबा की सामग्री का बहुत ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि आप देखो कि यज्ञ क्या है, यज्ञ का एक स्थूल हिस्सा है और एक सूक्ष्म है, है ना। तो बाबा कहते हैं यज्ञ में जैसे कुंड बनता है स्वाहा के लिए, वो कुंड तो है लेकिन अग्नि भी है। तो यज्ञ की जो अग्नि है वो प्रज्वलित कैसे रहती है? जितना जितना हम पवित्रता, ज्ञान, योग और अपनी जो संभाल के आधार से चलते हैं, उतना उतना यज्ञ की अग्नि प्रज्वलित रहती है, उसकी वाइब्रेशन बहुत तीक्ष्ण रहती है। और बाबा कहते हैं दूसरी बात है इसकी जो कुंड की संभाल, माना मटेरियल स्वाहा करना। तो बाबा कहते हैं तुम्हें ही बलिहार जाना है। बाबा कहते हैं इस यज्ञ में इस पुरानी दुनिया का सब कुछ स्वाहा होना है। और बाबा कहते हैं जो गरीब बच्चे हैं मेरे, वही पूरी तरह से बलिहार जाकर इस यज्ञ को कायम रखते हैं। तो हम बच्चों को अपना तन मन धन संपूर्ण रूपेण बलिहार कर कर इस यज्ञ की संभाल करनी होती है, स्वाहा करना होता है। ये यज्ञ बना ही है स्वाहा करने के लिए, स्वाहा करना और स्वाहा करवाना, है ना। देखो अब यज्ञ में क्या होता है, कोई आता है बाहर से तो दुनिया में भी क्या ब्राह्मण निरंतर घी डाल रहे हैं, निरंतर सब कुछ कर रहे हैं। कोई आया तो उसके द्वारा भी थोड़ा सा घी डलवा लिया, थोड़ी सी आहुति डलवा दी, वो तो कोई आया कुछ उसने डाल दिया। लेकिन जो मेन उस यज्ञ को वृद्धि को करने का जो जिम्मा है वो किसका है? वो तो ब्राह्मण का ही है।
तो बाबा कहते कोई आएगा कभी कुछ दान कर देगा वो अलग बात है, लेकिन किसी के दान से यज्ञ नहीं चलता, हमारे बलिदान से चलता है, है ना। बाबा कहते हैं बाबा के वो बच्चे जो ब्राह्मण कहलाते हैं वही अपना सर्वस्व स्वाहा कर कर इस यज्ञ की संभाल करते हैं। तो बाबा कहते हैं एक बात तो है इस यज्ञ की वाइब्रेशन, इसकी एनर्जी, जिसके लिए तुम्हें पवित्रता पर, याद की यात्रा पर, ज्ञान स्वरूप अवस्था पर, अपनी संभाल पर बहुत अटेंशन देना है। लेकिन दूसरा बहुत इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट है यज्ञ की स्थूल संभाल, जिसमें तुम्हें अपना तन मन धन बलिहार कर कर इस यज्ञ को चलाना है, इस यज्ञ को कायम रखना है। तो बाबा कहते जो ये करते हैं वही मेरे ब्राह्मण बच्चे हैं। और बाबा कहते सब नहीं करते, सबको प्रेरणा नहीं आती, मेरे कुछ ही बच्चे हैं जो पूरी तरह से बलिहार जाते हैं, है ना। बाबा आज दो प्रकार के बच्चे भी कहते हैं। बाबा कहते कुछ दान करने वाले बच्चे भी होते हैं और जीवन बलिहार करने वाले बच्चे भी होते हैं। तो दान करने वालों से यज्ञ नहीं चलता, हाँ थोड़ा बहुत उनकी आहुति डलती है, लेकिन बलिहार जाने वालों से यज्ञ चलता है। तो बाबा ये बात आज समझाते हैं और बाबा कहते हैं इसीलिए वो जो बच्चे मेरे हैं ना, जो बलिहार जाते हैं, उनको मैं स्वर्ग की राजाई देकर जाता हूँ दक्षिणा में, है ना। और फिर बाबा हमें कहते हैं कि ये तो सब चलता है, और ये जो बाबा समझ देते हैं कि तुम्हें यज्ञ को कायम रखना है, संभाल करनी है, लेकिन फिर बाबा कहते हैं इसमें कभी-कभी विघ्न पड़ जाते हैं। और विघ्न क्या पड़ते हैं तो शास्त्रों में दिखाते हैं कि भगवान ने यज्ञ रचा तो फिर उस रुद्र यज्ञ में विघ्न पड़े, असुरों ने गोबर और किचड़ा डाला। लेकिन बाबा कहते हैं ऐसा कोई स्थूल रूप से कोई गोबर या किचड़ा डालने के विघ्न नहीं पड़ते इस यज्ञ में। इस यज्ञ में विघ्न कब पड़ते हैं? जब बच्चों में अहंकार आ जाता है, है ना, बच्चों में अहंकार आ जाता है। आज बाबा हमें एक बहुत अच्छी बात कहते हैं कि तुम्हें समझ आया है कि तुम्हें तमोप्रधान से सतोप्रधान बनना है, इसीलिए तुम पुरुषार्थ करते हो, इसमें कोई बड़ाई की बात नहीं है।
इसमें कोई बड़ाई की बात नहीं है। बाबा कहते हैं शिव बाबा निरहंकारी हैं, ब्रह्मा बाबा जिनमें, जिनका तन शिव बाबा आधार लेते हैं वो भी इतना निरहंकारी है। तो बच्चों को भी जो भी कुछ करना है वो समझ कर करना है कि हम अपना भाग्य बना रहे हैं। इसमें अहंकार आने की कोई बात नहीं होती है ना। लेकिन दुनिया में आज तक हम जो भी कुछ करते आए हैं ना, वो कैसे करते आए हैं? हम सब कुछ अपनी ईगो के लिए करते आए हैं, रिकग्निशन, एप्रिसिएशन के लिए करते आए हैं। करते आए हैं कि नहीं? मनुष्य दान पुण्य भी करता है भक्ति में, तो सोचता है जिस मंदिर में दान पुण्य किया वहाँ दीवारों पर मेरा भी नाम लिखवा दिया जाए, है ना। मूर्ति के दर्शन बाद में हो, पहले मेरा नाम देखते हुए व्यक्ति अंदर जाए। तो बाबा कहते हैं कि आज तक भक्ति में जो भी कुछ किया उसमें एप्रिसिएशन, रिकग्निशन की बात रही, और मनुष्य सब कुछ अहंकार के वश करता है। मेरा नाम हो, मेरा मान हो, मुझे शान मिले, मुझे हार पहनाया जाए, मुझे सभा में बुलाकर फेलिसिटेट किया जाए। लेकिन बाबा कहते हैं यहाँ तुम्हें समझना है कि तुम जो भी कुछ करते हो वो तुम किस लिए करते हो? तमो प्रधान से सतो प्रधान बनने के लिए। क्योंकि जो बलिहार जाते हैं वो पवित्र बनते हैं। यज्ञ में जो भी हमने लगाया, ये यज्ञ की अग्नि ऐसी है जो उसे पावन बनाकर पदम गुणा मल्टीप्लाई करके हमें दे देती है। तो बाबा कहते हैं तुम जो कुछ भी लगा रहे हो वो पतित को पावन बनाने के लिए लगा रहे हो। तुम्हारा तन पतित है, मन पतित है, धन पतित है। जब यज्ञ में स्वाहा होता है तो पावन बनकर तुम्हें मिलता है। तुम्हें समझ से लगा रहे हो। तुम अपने पतित पने के कर्म बंधन के हिसाब किताब को परिवर्तन करने के लिए लगा रहे हो। इसमें कोई बड़ाई की बात नहीं है। और बाबा कहते हैं अगर ये भी समझ नहीं आता तो ये सोचो कि अगर बड़ाई किसी की होनी चाहिए तो किसकी होनी चाहिए? शिव बाबा की और ब्रह्मा बाबा की। लेकिन जब शिव बाबा निरंकारी है, बाबा बच्चों को नमस्ते करके चला जाता है, और ब्रह्मा बाबा जब इतने साधारण रहकर अपना सब कुछ ईश्वरीय कार्य में स्वाहा कर कर चलते हैं, और कभी ब्रह्मा बाबा ने नहीं कहा कि मेरा कोई सम्मान करो या सत्कार करो या भपका करो, बाबा ने कहा कि मुझे तो स्टेशन पे रिसीव भी करने मत आओ। <laughs> तो फिर मैं कौन हूँ जो मुझे अहंकार आना चाहिए, है ना। लेकिन बाबा कहते हैं बच्चों को थोड़ा करने से अहंकार आ जाता है। भक्ति में एक बहुत अच्छी बात कहते हैं, चूहे को ना हल्दी की गांठ मिलती है तो अपने को पसारी समझता है, है ना। चूहे को हल्दी की गांठ मिल जाती है ना तो उसको लगता है मैं तो होलसेलर हूँ, है ना, बहुत बड़ा <laughs> विक्रेता बन गया हूँ। तो ऐसे ही बच्चों का भी क्या होता है, शिव बाबा बैठा है, ब्रह्मा बाबा बैठा है, है ना, इतनों ने जीवन स्वाहा की, इतने वर्षों से ये ईश्वरीय कार्य चल रहा है, कितनों की जीवन की आहुति से, बलिहारी से चल रहा है, वो सब बातें बच्चे भूल जाते हैं और थोड़ा सा करते हैं तो मैं मैं करने लगते हैं। और ये मैं मैं का जो अहंकार का पर्दा है ये ऐसा होता है कि फिर उसको किसी का रिगार्ड नहीं रहता। अहंकारी का सबसे बड़े सबसे बड़ी निशानी क्या होती है, वो सम्मान देना नहीं जानता, है ना। जब देह अभिमान आता है ना तो सम्मान खत्म हो जाता है। और फिर ऐसे जो सम्मान देना नहीं जानते, फिर वो बच्चा क्या करता है, फिर कहता है कि ये तो हमारी तो कदर नहीं है, हमें तो कोई पूछता नहीं है, हमें तो कोई देखता नहीं है, हमने इतना किया, किसी ने पानी तक नहीं पूछा, सुबह से गए थे सेवा में, शाम को आए तो सब खा पी के बैठे थे, उठ के ये तक नहीं पूछा कि आप पानी पिएंगे या नहीं। तो ये जो सारा चलता है उस कारण से फिर क्या कहेंगे, हमारा तो यज्ञ से कोई लेना देना नहीं है, हम तो अपना घर में मुरली पढ़ लेंगे, हम तो अपना बाबा को घर में याद कर लेंगे, हमें तो किसी सेंटर से कोई कनेक्शन नहीं रखना, हमें तो यज्ञ से कुछ नहीं, शिव बाबा आया है हम उससे डायरेक्ट पालना ले लेंगे। लेकिन बाबा कहते जब मैं डायरेक्ट पालना दे ही नहीं रहा तो तुम ले कैसे लेंगे। <laughs> मैंने तो आकर ब्रह्मा के द्वारा यज्ञ रचा, मैंने तो यज्ञ के द्वारा तुम्हारी पालना की। आज तुम सारी पालना लेकर अहंकारवश अगर किनारा कर लेंगे तो क्या होगा कि पालना तुमने ले ली, कर्ज तुमने चढ़ा लिया, और जो तुम्हें करना चाहिए था यज्ञ के प्रति उस समय तुम रूठ के बैठ गए, तो तुमने अपना भाग्य बनाने से अपने को वंचित किया। इसमें बाबा कहते हैं कि ये विघ्न डाला तुमने अपने भाग्य को भी और यज्ञ को भी। बाकी बाबा कहते हैं ऐसा नहीं है कि शिव बाबा से कोई तुम्हारा डायरेक्ट कनेक्शन है। आज बाबा यहाँ तक कहते हैं कि तुम कुछ कणा दाना अपना सफल करोगे। यज्ञ क्यों बना है? स्वाहा करने के लिए। अगर तुम यज्ञ से ही किनारा कर लोगे तो स्वाहा कहाँ करोगे? शिव बाबा को डायरेक्ट दोगे क्या? शिव बाबा क्या करेगा डायरेक्ट? तो बाबा कहते शिव बाबा को देते हो तो शिव बाबा तो बच्चे को कहेगा ना, बच्चे इसे यज्ञ सेवा में लगाओ। तो तुम जब यज्ञ से ही किनारा करके रखोगे तो स्वाहा कहाँ करोगे?
है ना? तो बाबा कहते हैं आजकल क्या है कि मनुष्य कुछ भी समझता नहीं है। आजकल ऐसे ही अपने आप को गॉडली स्टूडेंट कह देते हैं। गॉडली स्टूडेंट माना यज्ञ का सच्चा ब्राह्मण, है ना? यज्ञ का ब्राह्मण माना क्या कि निरहंकारी होकर पालना बाबा से ले और अपनी अवस्था से भी इस यज्ञ की वाइब्रेशन को संभाले और अपनी बलिहारी से इस यज्ञ को सींचे और इस सब कुछ करते समझे कि मैं सतो प्रधान बन रहा हूँ, ये जो बलिहारी मैं कर रहा हूँ, बाबा जो भी मैं लगा रहा हूँ उसे प्योरीफाई करके मुझे वापस कर रहे हैं। तो बाबा कहते हैं इतनी समझ से चलने वाला गॉडली स्टूडेंट होता है। आजकल तो क्या है, यूट्यूब पे बैठा क्लास सुनी अपने आप को गॉडली स्टूडेंट समझते हैं, लेकिन देखो इंग्लिश में एक बहुत अच्छी कहावत है, if you do what you have always done you will get what you have always got, है ना। तो अगर हमारे कर्म नहीं बदल रहे, हमारा तन मन धन वही विकारोवश लग रहा है, तो फिर हमारा भाग्य नहीं बदल सकता। इसीलिए तो बाबा ने यज्ञ रचा है ना कि हमारा तन मन धन पुण्य कर्म में लग सके। जब पुण्य कर्म में लगेगा तब तो भाग्य बनेगा, लेकिन हम अगर मैं मैं का गीत गाते हुए किनारा कर लेंगे तो फिर कहाँ से हमारा सफल होगा? सफल कराने वाला भी लेगा नहीं, है ना। जब किनारा ही करके बैठ जाएंगे तो कहाँ से, जब सेंटर आएंगे ही नहीं, या दीदी से कोई कनेक्शन नहीं है, या बातचीत नहीं है, या कोई संपर्क नहीं है, तो फिर वो तन मन धन स्वाहा करेंगे कैसे? तो बाबा कहते संबंध नहीं है तो स्वाहा कर नहीं सकते, स्वाहा करेंगे नहीं तो पवित्र बनेगा कैसे? अग्नि में तो पवित्र बनेगा ना, यज्ञ की अग्नि में जब बलिहार जाएंगे तो पवित्र बनेगा। जब स्वाहा ही नहीं किया, पवित्र ही नहीं बना और अपना सब सब कुछ उसी पतित कार्य में लग रहा है, तो तुम्हारा भाग्य कैसे बनेगा? तो बाबा कहते ये विघ्न कैसे पड़ते हैं? जब आत्मा को मैंपन का बुद्धि पर पर्दा चढ़ जाता है, अहंकार खा जाता है आत्मा को। और दूसरी बात बाबा हमें कहते हैं कि जब आत्मा क्रोध से मुख से उल्टा सुल्टा बोल बोलती है तो यज्ञ में विघ्न पड़ते हैं, क्योंकि क्रोध के वश जो बोल बोले जाते हैं ना, वो प्रेम को ख़त्म कर देते हैं, है ना। ये जो क्रोध के वश संगठन बिगड़ जाता है, क्रोध के वश आपस में जो स्नेह की भावना थी वो बिगड़ जाती है। जब हम क्रोध के वश कभी भी आवेश में आकर किसी को दो चार बोल बोल देते हैं तो उस समय तो हमने बोल दिया, फिर मानो मैंने रियलाइज़ भी कर लिया कि मुझे ये नहीं बोलना चाहिए था, पर क्या वापस ले सकते हैं? आप कभी भूले हैं आपको जिसने क्रोध में कुछ कहा?
आज तक तीस वर्ष, चालीस वर्ष पहले भी किसी ने आपको क्रोध में कुछ कहा तो क्या आप उस बात को भूल गए हैं? कोई भूलता है? कभी भूली नहीं जाती वो बात। और बाबा कहते हैं क्रोध में कहे गए बोल कभी भुला, भुलाए नहीं जाते। और वो जो क्रोध के वश हम बोल बोलते हैं या हमारी अवस्था ठीक नहीं है तो हम कुछ बोल देते हैं, वो बात जो है वो संबंध को है ना खराब कर देती है, संगठन की शक्ति को बिगाड़ती है। भले ही सामने वाला दस बार सॉरी बोल दे, लेकिन सॉरी बोलने से बोल वापस नहीं होते। इसलिए बाबा कहते हैं ब्राह्मण बच्चों को बहुत ध्यान रखना है कि भले ही कितना भी क्रोध आया, कुछ हुआ, लेकिन क्रोध के वश हमें कभी बोलना नहीं है, कर्म में नहीं आना है। अगर कर्म में आया तो कर्म की गति बन जाती है। तो बाबा कहते हैं इतनी संभाल हमें रखनी होगी, नहीं तो यज्ञ में विघ्न पड़ते हैं। यज्ञ में विघ्न कब पड़ते हैं? जब बच्चे एकमत होकर नहीं रहेंगे, आपस में मनमुटाव होगा, आपस में दिल में बात रहेगी कि इन्होंने हमें ऐसा कहा, तो ऐसे बातों से यज्ञ में विघ्न पड़ते हैं। तो बाबा कहते हैं ये है असुरों के विघ्न। और बाबा एक और बात जो बहुत अंडरलाइन कराते हैं वो है संग दोष, है ना, संग दोष। देखो, एक मैं कभी-कभी सोचती हूँ कि जैसे श्रीमत बाबा हमें देते हैं, लेकिन श्रीमत मिलते हुए भी कई बच्चे मनमत पर चलते हैं ना, मेरा मन ऐसा करता है, मेरा मन ऐसा। लेकिन एक तीसरी कैटेगरी होती है जो दूसरों की बातें बहुत सुनते हैं, किसी के प्रभाव में रहते हैं, है ना, जब वो कहे, जैसा वो कहे वैसा। वो ज्ञान में आते हैं तो उनके साथ ज्ञान में चले जाते हैं, वो छूटते हैं तो ये भी छूट जाते हैं, है ना, उन्होंने एग्जिट किया तो ये भी उनके साथ साथ चल पड़े। तो ऐसे वाले भी बहुत होते हैं जो दूसरों की बातों के प्रभाव में बहुत आते हैं। और बाबा कहते हैं संग दोष माना आज क्या है कि बुद्धि कमज़ोर हो गई है। तो आज हम ऐसे समय पर रह रहे हैं जब हमेशा दूसरों की मत, दूसरों की राय, एक कपड़ा भी खरीदते हैं तो कैसा लग रहा है, कैसा लग रहा है, तुम बताओ नहीं, तुम बताओ नहीं, तुम बताओ करके कपड़ा खरीदते हैं। तो बाबा कहते हैं ऐसे समय पर आत्मा की जो बुद्धि है निर्णय शक्ति, परख शक्ति नहीं रखती है। तो ऐसी आत्माएं जो होती है बहुत प्रभाव में आने वाली आत्मा होती है। तो जब हम शुरू शुरू में ज्ञान में आते हैं तो हमें संग की बहुत संभाल करनी है, क्योंकि देखो हर आत्मा जैसी है वो वैसा ही रंग लगाएगी। अब दुनिया में कोई श्रेष्ठ पवित्र तो है नहीं, दुनिया में कोई पुण्य कर्म करने वाले तो आज रहे नहीं, सभी सारे दिन पाप का खाता ही बना रहे हैं। तो उनके संग का रंग जब लगता है ना, तो हमारे अंदर भी वही उत्कंठा होती है, हम भी उसी रंग में रंग के पाप कर्म करने लगते हैं। हमें पता ही नहीं चलता किसकी बात का किसके संग का प्रभाव हो गया। तो बाबा कहते हैं कोई बच्चा है बहुत अच्छा चल रहा है, संग दोष में आके खराब हो जाता है। तो जैसे यज्ञ का नुकसान होता है, यज्ञ में विघ्न पड़ते हैं, तो बाबा कहते हैं संग दोष से अपनी बहुत संभाल करनी है। और आजकल तो सिर्फ मनुष्यों का संग नहीं है ना, आजकल तो कितने प्रकार का संग है। इंटरनेट पे पढ़ते हैं, कुछ देखते हैं, कोई ओपिनियन सुनते हैं, कोई पोस्ट आ जाती है, कोई व्यक्ति का से कनेक्शन होता है, वो कुछ सुनाता है। तो बाबा कहते हैं ये जो सारी बातें हैं इनके इन्फ्लुएंस से अपने आप को बचाना है, क्योंकि ये भी जैसे असुरों के विघ्न है। माया इस प्रकार के हमें विघ्न डालती है कि हम इस ज्ञान मार्ग में आगे ना बढ़ सके, लेकिन अपनी समझ बूझ से, अपनी परख शक्ति, निर्णय शक्ति से हमें संभाल करनी है। तो बाबा ये बातें कहते हैं। और फिर बाबा कहते हैं यज्ञ में और भी प्रकार के बाहर से भी विघ्न पड़ते हैं, जैसे कि जिसको काम विकार नहीं मिलता वो क्रोधी होके आके विघ्न डालते हैं, है ना। कई बार ऐसे होते हैं, आएंगे बहुत डराएंगे, धमकाएंगे या कोई है ना वार्निंग देंगे। अभी जैसे एक माता बता रही थी कि युगल ने कहा कि जाओ निकल जाओ घर से अगर पवित्र रहना है, है ना। तो इस प्रकार के भी कई विघ्न आते हैं कि जो बाहर से भी आत्माएं जिनको काम विकार की पूर्ति नहीं होती, तो कामेशु क्रोधेशु जो होते हैं वो बहुत विघ्न डालते हैं। देखो वैसे जब तक काम विकार की बात नहीं आएगी ना, पवित्रता की बात नहीं आएगी, तो पत्नी को बिठा के गाड़ी में छोड़ के जाएंगे सेंटर पे, है ना। लेकिन जब का पवित्र पत्नी कहेगी ना पवित्र रहना है, तो बोलेंगे घर से निकलोगे तो टांगे तोड़ देंगे। तो ये क्या है कि ये सारी बात कहाँ आके अटकती है, कामेशु क्रोधेशु पे। तो बाबा कहते हैं कि ये कामेशु क्रोधेशु जो है ये भी बहुत विघ्न डालते हैं यज्ञ में। तो बाबा कहते हैं ऐसे वाले बातों में भी अपनी जो वाइब्रेशन है, अपनी जो आसपास का वायुमंडल है, वो इतना शक्तिशाली बनाना पड़े कि ऐसों का प्रभाव हम पर ना हो सके। क्योंकि देखो ऐसे यज्ञ में बहुत सारे उदाहरण रहे हैं जहाँ कामेशु क्रोधेशु ग्रुप के ग्रुप आए और चाहते थे क्षति पहुंचाना, लेकिन मीठी मम्मा का चांद जैसा चेहरा देखकर, है ना, और शीतल उनकी काया देखकर उनको ऐसा हुआ कि नहीं, जहाँ ये मम्मा बैठी है वहाँ गलत कार्य नहीं हो रहा। तो बाबा कहते हैं इस प्रकार से हम बच्चे अपनी वाइब्रेशन से, अपने जो शक्तिशाली वायुमंडल से इस यज्ञ की वहाँ भी रक्षा करते हैं। तो बाबा कहते हैं तुम्हें हर प्रकार से यज्ञ की संभाल करनी है, तन मन धन से भी, अपनी सरेंडर बुद्धि से, अपने योग के बल से, पवित्रता से वायुमंडल बनाना है कि बाहर के विघ्न भी यज्ञ को ना पड़े। और बाबा कहते हैं ऐसे जो सच्चे ब्राह्मण हैं जो पूरी तरह से बलिहार जाते हैं, उनको फिर सेठ अंत में दक्षिणा देंगे, है ना, और हम जाएंगे सतयुग में बैठकर राज्य करेंगे, है ना। तो अच्छा, एक प्रश्न है, जो गृहस्थ में है वो कैसे बलिहार जाए? तो सबसे पहले तो ये है कि हम गृहस्थ की सेटिंग में हैं पर हम गृहस्थी नहीं हैं, और बंधन हमेशा बुद्धि के होते हैं। आज बाबा ने देखो, आज बाबा ने इस बात को बहुत अच्छे से हमें समझाया कि हम जो कर्म करते हैं पिछले जन्मों में, वो कर्म के आधार से हम संस्कार और कर्म बंधन साथ लेकर आते हैं, है ना। और जब हम बच्चे होते हैं हमारे पास चॉइस नहीं होती, क्योंकि जो भी हमारा संस्कार है, जो भी हमारे कर्म बंधन है, उस आधार से हम चलते हैं। लेकिन बाबा कहते हैं कि जब हम बालिग हो जाते हैं, समझदार हो जाते हैं, तो हमारे पास चॉइस होती है, और शिव बाबा हमें वो चॉइस देते हैं कि हम अपने को आत्मा समझ के चले। आत्मा माना बंधन मुक्त, आत्मा माना देह का भी बंधन नहीं है आत्मा को। आज बाबा कितने सुंदर से हमें ये बात समझाते हैं कि तुम देही अभिमानी बन रहे हो। देही अभिमानी माना मैं आत्मा इस देह, देह के संबंधों, सबके बंधन से न्यारी हूँ। ये जो हमने बंधन के संस्कार बनाए हैं ना, ये बंधन के संस्कार हमें तोड़ने हैं। ये जो अपने अंदर जो बुद्धि में बैठा है ना, मैं गृहस्थी हूँ, मुझ पर ये बंधन है, ये बंधन है, वो बंधन हमें तोड़ने हैं। तो बाबा हमें कहते हैं कि जब आत्मा रियलाइज करती है स्वयं को कि मैं तो अपने अंदर का नोंद पार्ट बजा रही हूँ, मेरे पार्ट बजाने में कोई परिस्थिति और किसी का योगदान नहीं है। आप समझ रहे हो, मैं आत्मा वो पार्ट बजा रही हूँ जो मेरे अंदर रिकॉर्डेड है।
मैं ऑलरेडी परमधाम से वो पार्ट लेके आई हूँ। मुझे किसी की कोई लिमिटेशन नहीं है, मुझे सिर्फ आत्म अभिमानी बनना होगा। क्योंकि मैं देह अभिमान में हूँ तो मुझे मैं, मेरा, ये वो सब प्रभाव डालते हैं। अगर मैं अपने को रियलाइज़ कर लूँ कि मैं एक आत्मा हूँ, मैं बंधन मुक्त हूँ, मेरे पे किसी का बंधन नहीं है, मेरे अंदर ऑलरेडी पार्ट नोंधा हुआ है, मेरे जो आसपास के सर्कमस्टेंसेस हैं वो मेरी लिमिटेशन नहीं है, और मैं चौरासीवें जन्म में हूँ, मुझे अपना वर्षा लेना है। जब ये बात हमें समझ में आ जाती है तो हम बलिहार हो सकते हैं, क्योंकि हर आत्मा के पास चॉइस है। हर आत्मा जो शरीर से बालिग है उसको ज्ञान समझने की ताकत है, उसके ऑर्गन्स इतने डेवलप्ड हैं, ब्रेन विकसित है, तो वो आत्मा कानों से सुनकर, बुद्धि से समझकर अपनी आत्मिक शक्ति में स्थित हो सकती है। और जब आत्मा अपनी आत्मिक शक्ति में स्थित होती है तो उसको मालूम पड़ता है कि मेरे पे किसी का भी बंधन नहीं है और मैं अपने कर्मों को और अपने भाग्य को चुनने के लिए स्वतंत्र हूँ, है ना। लेकिन बाबा कहते हैं कि वो जो सारे बंधन हैं वो हमारे संस्कारों के बंधन हैं जो हम पीछे लेकर आए हैं, और जितने भी भय, चिंता, आशंकाएं, जो भी इच्छाएं, तृष्णाएं जो हमें तंग करती हैं वो सब हमारे संस्कार हैं। भय भी एक संस्कार है, है ना। और दूसरी बात है कि अपने आप को अधिकारी ना समझना भी संस्कार है। देखो, कई बार माताएं हमें कहती हैं कि हम अपना तो कुछ कमाते नहीं हैं, इस कारण से हम यज्ञ सेवा धन की करने में थोड़ा हिचकते हैं। लेकिन मैं आपको बताऊं, ऐसा नहीं है कि सिर्फ जो कमाते नहीं हैं, ऐसी बहुत माताएं हैं जो कमाती हैं, है ना, बहुत अच्छी अच्छी सैलरीज कमाती हैं, लेकिन वो भी युगल की परमिशन के बिना कुछ भी स्वाहा नहीं करते यज्ञ में। और अगर युगल मना कर देते हैं तो वो अपना कुछ भी भाग्य नहीं बनाते यज्ञ में। ऐसी बहुत माताएं हैं। तो बाबा कहते हैं कि ये जो सफल करना ना करना, ये अपने को अधिकारी समझने की बात है, संस्कार की बात है, ये कोई परिस्थिति की बात नहीं है। अब मानो हम कमाते भी नहीं तो भी क्या हमारा अधिकार नहीं है क्या घर पर? हम कोई सैलरीड लेबर तो नहीं है ना। <laughs> हमारा हर चीज़ पर अधिकार है। तो ऐसा तो नहीं है पति का धन है। वैसे तो माताएं जो कमाती हैं वो भी समझते हैं कि हमारा धन भी पति का धन है। तो ऐसा नहीं है कि कोई पति का धन है या पत्नी का धन है। जब हम परिवार में हैं तो धन तो परि घर का है।
और बाबा कहते हैं जब तुम समझते हो कि सफल करने से भी कभी घटेगा नहीं, वो तो वृद्धि को ही पाएगा ना, तो तुम जब श्रेष्ठ कर्म में लगाओगे, अब मानो कोई बीमार हो जाता है तो आपको मालूम है ना कि ये ये इनके लिए ज़रूरी है करना, इस इस हॉस्पिटल एक्सपेंडिचर को हमें करना है, तो उस समय कोई रोके तो क्या रुक जाएंगे, क्या बच्चे का इलाज नहीं कराएंगे? उस समय तो समझेंगे ना कि ये ज़रूरी एक्सपेंडिचर है तो करते हैं। तो बाबा कहते हैं ये सारी बातें परिस्थिति की नहीं है, ये सारी बातें संस्कार की और कर्म बंधन की है। और कर्म बंधन से छूटने के लिए आत्मा को बाबा ज्ञान दे रहे हैं। और जो कर्म बंधन है ना, उसकी क्वालिटी क्या होती है, वो नया सुकर्म बनने नहीं देता। तो उस कर्म बंधन से छूटने के लिए हमें सेल्फ रियलाइज करना पड़ेगा कि मैं आत्मा अपने चौरासीवें जन्म में हूँ, मैं किसी के अधीन नहीं हूँ, मैं अधिकारी हूँ, मुझे अपना भाग्य बनाना है। और इस भाग्य बनाने में स्वकल्याण भी है, विश्व कल्याण भी है, परमार्थ में व्यवहार भी समाया हुआ है, सर्व का कल्याण इसमें समाया हुआ है। और समझकर हमें श्रीमत पर कदम उठाना होता है। और अगर हम पीछे हट जाएंगे तो ये जो अपॉर्चुनिटी है वो ख़त्म हो जाएगी। तो बाबा हमें हर बात समझाते हैं। आज बाबा ने बहुत अच्छे से हमें समझाया कि ये जो आम, आ, ये जो कर्म की गति है वो लागू हो जाती है। जैसे ही हम बालिग होते हैं तो हमारे पास चॉइस है, लेकिन फिर हम उस चॉइस को एक्सरसाइज करते हैं या नहीं वो हम पर है, है ना। कहीं कहते हैं कि है ना ये आ, देखो किसी ने कहा है कि I wanted to do dhan seva for rent but got scared of husband, two days later same amount got wasted by him for some flight tickets, है ना। तो जो धन सेवा मैं करना चाहती थी वो नहीं कर पाई डर कर, और फिर वही धन वेस्ट हुआ फ्लाइट टिकट्स की बुकिंग और कैंसलेशन में। तो ये तो कर्म की गति है। और बाबा हमें कहते हैं ये तो छोटी-छोटी बातें हैं, लेकिन अंत में सब कुछ धूल में मिल जाएगा, सब कुछ धूल में मिल जाएगा। आंखों के सामने जो भी कमाया था वो धूल में मिलते हुए हम देखेंगे। और जैसे आज लगता है ना ये नहीं किया और ये वेस्ट हो गया, ऐसे कल लगेगा कुछ नहीं किया और सब वेस्ट हो गया। और आप सोचो कि ऐसी आत्मा के अंत में क्या कॉन्फिडेंस होगा कि मैं सतयुग जाकर राजा बनूंगी, है ना। जब सामने देखेंगे तो अपनी अवस्था ही इतनी बिगड़ जाएगी कि अंत मते सोगति कैसे होगी।
तो बाबा कहते हैं मुरली में बाबा हमें समझानी दे रहे हैं, सावधानी दे रहे हैं, जिम्मेवारी का एहसास करा रहे हैं। अब हमें क्या करना है? मेन पुरुषार्थ हमें देही अभिमानी बनना है, बुद्धि से काम लेना है, अपने संस्कारों पर विजय पानी है। हर आत्मा के अंदर जो संस्कार है, अधीनता के संस्कार, भय के संस्कार, उन संस्कारों पर हमें विजय पानी है। हमें संगम युग में अपना भाग्य बनाना है, अभी नहीं तो कभी नहीं। और मैं आपको ये भी बता दूं, भगवान का कार्य किसी के लिए नहीं रुकता, उसका कार्य तो आज तक चला है, आगे भी चलेगा। ऐसे बहुत सारे इंसिडेंट्स है यज्ञ में, जब किसी बच्चे ने कुछ नहीं किया तो बाबा ने जिसको ज्ञान भी नहीं था उसके द्वारा भी करवा के, है ना, कार्य संपन्न करवा लिया। क्योंकि बाबा है, बुद्धि मोड़ना जानता है। लेकिन बाबा कहते हैं बुद्धि मोड़ कर करवाऊं तो तुम्हारा जमा नहीं होगा, है ना, इसीलिए तुम्हारी बुद्धि को जागृत करता हूँ। क्योंकि कर्म माना चॉइस, जो हम चॉइस से करेंगे वहाँ जमा होगा, जहाँ मजबूरी है वहाँ जमा नहीं होगा। इसीलिए बाबा कहते हैं जब मजबूत हो तब करो, मजबूर हो के मत करो। और बाबा इसलिए हमें रोज शक्ति दिला देते हैं कि तुम अपने आप को स्वाहा करो, अपने निर्णय लो, पवित्र और योगी जीवन बनाने के निर्णय लो, तुम अपने आप को संगम योगी ब्राह्मण बनकर चलो और तुम अपने को दक्षिणा के लायक बनाओ। अच्छा, ओम शांति।